वेल्कम बेक और अप प्रोग्याम में हमनें बाद करनी है उस मस्मले के हवाले से जो बदलते के साथ साथ बहुत जाधा आम होता जा रहें और माहिरे स्किन है, डर्मतोलोजिस्ट है हमारे साथ मौझूद, दॉक्टर सवेरा सेफ, खुश आम कहेंगे जी आपको प्रोगेमे और अलर्जी के हवाले से अम बात करें हैं, अलर्जी है क्या? सबसे पहले तो यह बताएगे. अलर्जी वैसे तो एक ऐसी टर्म है जिसको हमारी पॉपुलेशन एक बहुत ब्रॉड चीजों के लिए इस्तेमाल कर लेती है, जैसे कि अगर आपको किसी चीज से ऐलर्जी है, फर्स करें, तो वो जब भी आपकी बॉड़ी के साथ इन कॉंटक्ट आती है थूरू एयरबॉंड हो या आप फिजिकल कॉंटक्ट हो, तो बॉड़ी में एक रिस्पॉंस डवेलप होता है अगेंस दाट अलर्जी तो कोई कि जीज्ट साहिं डाप, लिदिए इस चीजिम पे लाल मंके धपड बनते हैं, यह को आम जबान में डिस्क्राइब करते हैं और जैसे कि साथ भी हो सकती है और उसके बहुत आदा खारिश होती है जिसके साथ बहुत दा टास्त होता है पस्पल। सभ्थ जिनका सामना करतेते ह Jugos 5 लग ना करते हैं सामना कर वैसे तो एक बहुत बिए मोई जाकर मैं था कितनी type allergs है लेकिन basic allergies हम इसको डिवाइट करते है in acute and chronic allergies की का Έई यसमें जो हम Oui article antagon server terminology करते हैं for the skin कि जब आपके 산nah came up aいや अबढन भनते हैं तो हम उसको urticaria correct वह Acute or chronic जैसे कह अदर आगर हो रहा हे और ठीक हो रहा है तो उसको हम एक्यूट ऑंसेट कहेंगे और अगर उससे बढ़ जाता है सिक्स वीक से ब्यॉंड तो हम उसको प्रोनिक अर्टिकरिया कहते हैं फिर उसके इलावा जो है बहुत सारे एजेंट्स हैं इससे के ऐलर्जी प्रॉडियूस होती है जैसे के बधेरियारी जैसे बड़ियूस और से उसे लौक उसको तो अ क्यांट है कि इसके लावा जो है पैर्यसाइट्स अगर बॉडीमे ऐघरीूं के हैं वो अगर और प्रॉडियू इप उसकता है उसके इलावा फूड बहुत सारा फूड ऐसा है जो हम खाते है इसके क्यों तबसे जाएदा तो लोगों को डेडिरी बॉडक्ट्ट्ट्स अलर्जी उतीन उनने प्रोटीन है तक के लिए अलर्जी को ऑग डिख्ञतर उनने कि न्मेसे फॉर्डेट्स पूलेस्पारणी देजेंना एक और तो हम उनको कहते हैं आप डेजी प्रोड़क्स के लाक्टोस फ्री डाइट लें लें उसके इलावा उनके अंदर इफरेंट प्रोटीन हैं जो के हमारे भॉडी एक्सेप्ट नहीं कर रही होती है उसके वज़ा से आपको अलर्जी जो रही होती है अगर आप अपने पूद के इंडियेंट्स में पढ़ें तो वो कुछ कलर अडिंग अडिटिव होते हैं प्रिजर्विटिव होते हैं कोई अंटी अच्छिदिन सुने उसमें डाले होते हैं और हमारे हाँ जैसे के spices यूज़ की जाती है फूद में बहुत स्यादा तो spices से भी अलर्जी इंडियूस होती है सवेरा महौल का कितना असर होता है क्योंकि आजकल हम देखते हैं समोग भी देखते हैं उसके साथ साथ जो है वो पॉलूशन बहुत जादा है हर तरफ जो है वो गर्थ है मती है अब रालूट सा मौसम रहते हैं वो कितना असर अंदास बहुत जादा असर करता है क्यूंकि रस्परिटरी ट्रैक्ट इंफेक्शन यानि के ना कान गले जितने भी हैं वो भी आपके कॉस हैं फॉर अलर्जी जिए इसके लावा जो है अगर हम बाकी फैक्टर्स देखें तो हीट और कोल्ड से भी अलर्जी जितने आम जबान में जैसे ही सदी का मौसम आपना शुरू होता है कुछ लोगों को अलर्जी इसके लावा जैसे जिनके शोबे हैं जिसके अंदर वाइब्रेटरी टूल्स इसतमाल गर रहे हैं जैसमें ड्रिलिक हैं और लॉन-मोर हैं और इसमें आपके बाड़ी को वाइब्रेशन विखेंटे इसे दो आप जो है विखेंटे इंसने से डवेलप हो सकते हैं सही डिफ्रिंट टाइप से इनर्जी सवेरा ऐसा होता है कि मॉस्टी जब मॉस्सम बडलता है तो बहुत सारे आपने कहा है कि माँ को बहुत शिकायत होती है कि बच्चे बहुत जलदी बीमारोजाएं और इसके बाद भीड़िया इतनी मैडिकेशन भी होती है लेकिन उसके बाद भी जो जुकाम और वह चूंके मारने का सिलसला है वह साथ साथ जारी रहते हैं उन बच्चों को हम एक टॉपिक एक्जिमा में भी क्याटेगराइज करते हैं कि उनको फिर हम पहले से ही हमने बताया होता है कि आपके बच्चे को यह जो बिमारी है यह वक्त के साथ-साथ बेहतरी की तरफ जाएगी जैसे बच्चा बढ़ा होगा जैसे बच्चे बच्चे बड़े होते जाते हैं वो बहुत सारी चीजे हम लोग खाते हैं और कहा यह जाता है कोई एक ख़ा हमने खाई है उसके बाद जब दूसरी चीज खाई है उन दोनों ने आपस में रियक्शन किया है जिसके वज़े से हमें अलर्जी हो गई ऐसा भी हो हो सकते हैं लेकिन स्पेसिफिकली बात की जाए तो एक खास फैक्टर होता है जो आपकी बॉड़ी में इतने मासल्स मीडियेटर्स रिलीस करवा रहा है जिसके वज़े से आपको ऐलर्जी हो रही है वो एक खास जीज ही होती है इसको ऐसे नहीं बताया जा सकता हां ले रहे हैं किसी मसले के लिए उस एंटिबायोटिक आपको सूप नहीं करती तो उसके वज़े से आपको एक रियक्शन आ सकता है उसको हम कहते हैं कि जी रियक्ट कर गी है उसके लिए फिर यह है कि आप पहले हमेशा आफ्टर टेस्ट डोस वो दवाई लगवाएं अगर लगवानी है और अगर आपने खाली है और उसके बाद की रियक्शन आया है तो आपने लाजबी उस ड्रग के बारे में अपने नौलेज रखनी है और आपने आएंदर डॉक्टर उसको बताना है आपने बात की है कि मैडिकेशन कुछ आमैसी लेते हैं जो हमें बादी में छाएंधार सिस्केशन कि में अपने अपने में शॉक् artist कर गदी हैं लेकिन कभी-कभी देखा जाता है कि अलर्ग हो जाती है लेकिन उसके बाद से के अद JONताना उसका ने फिदित करना उनके पना सबसंदार ऊपना है नोट सुस्क्स्स जो आःसा बुली हो ना मेरीज तरह हम अलर्जी की बात कर रहे हैं कि एक डिफरेंट चीज है दोनों को हमारी जर्णल पॉपुलेशन इसली मिला देती है कि वह समझते हैं कि बस एक ही चीज चल रही है हलांकि दोनों डिफरेंट चीज है जो एड़र्स ड्रग रियक्शन उसके अंदर तो एक आम सी थोड़ी सी चोटी सी बिमारी के से लेके एक बहुत स्वियर बिमारी तो एक बहुत स्पेक्ट्रम है जो के ड्रग की रियक्शन का हम देखते हैं कि जिससरफ हाथों पर थोड़े थोड़े निशान बन जाएंगे ठीक है एरिथिमा मल्टी-फॉर्मी जिसको हम कहते हैं या उसके बाद वो लाइफ ठ्रेठनिंग तब बनती है जब आगर आपकी लेरेंजर इंवल्मेंट हो जाए आई जाए आपकी सांस लेने में बहुत जादाध दिक्कत और दिश्वारी हो जाए फिर रोगोव एक्यूट गैरेंजमेंट की जूत है उसको हम जह हम जह हम आईदी तरीके से और एमर्जिंसी ट्रीट करते हैं सवेरा अकसर हमने देखा है कि बहुत सारे लोगों की बलके लड़कियों के यह बहुत शिकायत रहती है कि स्किन पर सफैद रंग के धब्बे आ जाते हैं या फिर लाइट ब्राउन कलर की जिनको जो है वो अकवातीन देसी उसमें टोटको में भी बड़ा कोशिश करती हैं कि इसको खात्म किया जाए उनकी क्या वजुहात है और क्या इलाज हो सकता है जो सफैद रंग के धब्बे तो अगर आप कहें तो किसी भी चीज कोई जखम बना उसके बाद कोई जखम हो गया उसके बाद निशान चोड़ गया वो हाइपर पिग्मेंटेशन होती है वो स्किन की हीलिंग प्रॉसस का एक हिस्सा है वो खुद भखुद भी ठीक हो जाता है अगर आप सिंप्ली इसको मॉस्टराइज रखें लेकिन अगर आपकी चाहियां वगयरा की तरह की कोई हाइपर पिग्मेंटेशन है उसके लिए आपको ज़्यादा आपको संब्लॉक्स यूज करने पड़ते हैं फेडिंग क्रीम्स यूज करने पड़ते हैं और अगर इसके लावा कोई और है क्यों के अपर एक वह तहाशा डिफरेंशल मन सकता है कि क्या चीज हो सकती है उसके साथ उनको खारिश होती है नहीं होती है और बहुत सारी अपर इसके साथ को डिरेक्ट नहीं है वह बस ऐसी कि सोचा जाता है कि कैल्शीम सफैद रंगा होता है तो वह भी सफैद रंगे थब्बें तो कोई इस तरह का कुछ भी नहीं है वह एक अलग चीज है उसको हम पिट्रियासिस अलबा बोलते हैं जो चेरे पर शोड़े बच सवेरा सरदी का मौसम है लोग सीफूड भी बहुत खाते हैं मचली बहुत कह थे और पिर बचों को बड़ों को सब कहा जाता है कि अचे काने के बाद दूध में पेजाए लांकि यह है कि वह ऐक खास नसल की मचली है जिसको खाने के बाद दूध में पिते लेकिन यह कॉमन अगर आप पी लेंगे मचली के साथ आगे पीछे तो आपको फुलवेरी हो जाएगी विटलाइगो हो जाएगा इसका भी कोई scientifically proven fact नहीं है और अगर आप ज़रबा भी करना चाहे तो ऐसी कोई बात नहीं है इसका पीछा जो आपने फिलवेरी की बात की है किस वजासे हो जाते है वह किस वजासे हो जो एक autoimmune disorder है वह जिसके अंदर आपकी मिलानोसाइट्स के अगेंस्ट एंटिबॉडी इविलप हो जाती है और वह आपकी जो मिलानोसाइट्स हैं या मिलानोफेज उसको खतम कर देता है इसकी वजासे सारा जो आपको पिग्मेंट है वो खतम हो जाता है तो वह आइससा बढ़ते बढ़ते पूरी पूरी पहले 10 स्किन के हवाले से बात की जाए तो बहुत सारी खवातीन है जिनको शिकायत रहती है कि बहुत सम बदल रहा है स्किन पर खुश्की बहुत हो गई है पिम्पल्स आना शुरू हो गई है रफ हो गई है इसके लिए क्या करेंगी एक तो हम पानी बीना बिलकुल छोड़ देते कि इतना अच्छा आजकल वाइटमिन सी इतने फॉर्म्स में अवेलेबल है जैसे कि हमारे सिट्रूस फूट्स आरे हैं माल्टा किनू मुसम्मी वगएरा और उससे भी ज्यादा वाइटमिन सी अमरूद में होता है तो आप अमरूद खाएं ये इस किनू गईरा के जूस प और निकलने का तालूच है तो वो उन लोगों को एवाइट करना चाहिए कि बहुत ज़्यादा है इस अब होता है कि भी खावातीन को खाना पीन पर भीजिय खाना पीना जैसे होता है कि आप पिमपल्स बनने की सूलत में आपको नज़ादा। इसकी बहुत जादा खराब में। बहुत सारी हुआदी इस चीज की बहुत जादा शिकायत की जिए और परेशान रहते हैं। अभी आपको बताया ना जैसे कि आप बहुत अदा ओड़ी और फाटी फूड अगर लेंगे तो इसके साथ अक्नी का असोसियेशन है इसको प्रूब नी किया गया कि क्या रीजन है लेकिन एक कुछ अबसेशन हैं इसके उपर बेस की जाती है कुछ चीजें तो हम ओली और फाटी फूड जहें मों मना करते हैं जादा जादा शुगरी डाइट मना करते हैं जैसे के चॉकलेट सोगी कोला द्रिंक सोगी यह सब चीजें जो है आपकी हाई कालोरी हाई हाई काura टैड भीट इसके इसके इस ताथ अठेके अड़े बाल आना या फिर अकनी निकंना उसके लिए पूरा फिर इन्वेस्टिकेशन करके उसके बाद उसकी ट्रीटमेंट करना होती है सवेरा कुछ लड़कियां हैं शादी का सीजन भी है महंदी लगवाती हैं महंदी से अलर्जी हो जाती है वो ऐसे दाख दबे बन जाते के दुबारा वो जाते ही नहीं यह बहुत अच्छी आपने चीज याद दिलाई कि यह कॉंटाइक्ट नर्माटाइटिस का एक बहुत ज्यादा कॉमन हम देखते हैं कि क्या मेहंदी जो कौन मेहंदी आरही है मार्केश में वो मेहंदी तो आई थिंग ही नहीं Mdolnir негоar Lab workers in chronique Urich एल यह इंस्टने रंग देता है आपको स्कीण के ऊपर तो वह ऐक बहुत ही गंदा 홉ड़ा है सब्सक्तर कि यह आपकी स्कीन को आरहा से ब्रंग भी करता हैंें और बहुत सब्सक्राइशन होती है बर्णिं फिया और एडनस कि हो है छोड़ देता है आपकी स्किन के उपर और ऐसे लोगों तो बिलकुल नहीं लगानी चाहिए कि अगर आपने यूजी करनी है तो आप नाच्रल महंदी लें उसको इस्वा लें और उससे जो आप बालों में लगाना चाहते हैं वो लगाएं ठीक है लें लेकिन यह है कि यह के में करें लिए बहुत सादा विए को बात में भूगतना भी पड़ते हैं लेकिन बात यह हैं को यह कोई इसी इसी एत्याती तताबीर नहीं की जाती गर्मन्न लेवल पर भी इन बिल्कुल सही बात है, जो के इनके लिए मसायल पैदा कर दिया है सिरफ यही नहीं है, हमारे पास तो बहुत जादा केसि आते हैं वाइटनिंग क्रीम जिनसे वाइटनिंग क्रीम इस्तमाल करने के शौक में या गरंगोरा करने के शौक में जो वह हालत की होती है, तो इसके अपनी बिल्कुल बर्न आउट ही होती है, इसकदर लाली आई होती है चेहरे के उपर और उसके विजास धूप की शौएं बैडली एफेक्ट कर रही होती है आपके चेहरे पर क्यूंकि आपकी स्केन इतनी खराब होगी होती है कि वो सान प्रोटेक्शन भी उसके जो होती है सवेरा हम दिसक्रिशन का आगास यहीं से दुबारा से करेंगे इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जी फर्जाना मौल रोट से आप ने हमें फान किया है फर्जाना कैसी है आप हैलो जी फर्जाना मुझे आपकी आवाज आ रही है कहिए कैसी है आप मैं ठीक हूँ आप कैसी है मैं ठीक हूँ अला तर चुकर डॉक्तर सवेरा हमार साथ मौचिं पर क्या पूछना है मुझे यह पूछना मैं एक तो सर्दियों में मेरी स्किन पर मसलन किसी भी जगा एक तो हारिश होती है मुसलिफ जगों पर फिर वहीं पे ना ऐसे ड्राइन जगा से होती है और इसे फिर मैं कैसे इसको करूं ठीक है परजारा तीवी देखी है अभी आपका जवाब आप तक पहुचाते है जी डॉक्तर सवेरा यह बहुत कमन सारी प्रॉब्लम्स बतारी है जो कि मैं आज से हमारी सारे लोगों को ही होती है सदियों में एक तो हम लो या आपको लगेगा जैसे कि मेरी स्कीन वहां से सफैद हो रही है तो बेतरीन तरीका यह है कि एक तो आप अपना वाटर इंटेक एडुकेट रखें दूसरा यह कि बहुत तेज गरम पानी से नाना है नीम गरम पानी से नहाएं जितने उतने ही टेमपरेचर पर रखें पा ूरदारा यह क Keys काया है एक हारिश करते हैं तो बॉड़ी पे कट आजाते हैं वो उनके हाथ जो हैं वो बता हरी है कि हाथ कर तो पंगे हाथ हो इस तो आप ज्या速 क्संवत पैरों करते हैं इस मौसम ጥ हो नग गोँए के लिए सकिन पर शेए औरु चिपाह Binинов को ओ सार शाथ बीजमों से अरफ साफ साथ मौश्चेरीस भी रखेगी किसे आपके हाथों को और यह इतने acknowledgement बीजितने बीजिलों में कम से कम बीजिटसे में सिंगंड नहीं करती। मैं सिंग capacity हितना रहित का उंचा बीजितन अरहन है अरफ्डर संची है माे यह जो है वो बहुत ज्यादा एंटि-बैक्टेरियल सोप इस्तमाल करती है कि बच्चे साफ सुथरे रहे हैं अगर आप सादा साफ हम इस्तमाल करें कि बच्चे साफ सुतरे ही रहेंगे बलके वह और सुपर इंपोस्ट इंफेक्शन से जो है ना बचे रहेंगे अभी जोए झाल झाल